Most problems in your life happen because of your inability to keep your mouth shut. ये बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन है जो मैंने 2022 में किया है। ठीक है, रिपीट करूंगा, most problems in your life happen repeatedly because of your inability to keep your mouth shut. इस चीज़ को शांति से चाय पीते पीते हौले हौले समझना कि आपका मुंह बंद रखना आपको नहीं आता, इसीलिए आपकी प्रॉब्लम्स को आप डेली बेसिस पे इंक्रीज करते हो, सॉल्व नहीं कर रहे हो। ठीक है, आपका रेजोल्यूशन क्या है कि कोई प्रॉब्लम है उसको मुझे रिजॉल्व करना है, या फिर कोई चीज़ है, गोल है, टारगेट है, स्ट्रगलिंग विथ it, ठीक है, बट मैं अचीव करना चाहता हूँ, इसीलिए रेजोल्यूशन बनाते हैं। Just like I promised you yesterday कि जितने भी क्वेश्चंस रिमेनिंग हैं, जितने भी क्वेरीज रिमेनिंग हैं, उन सभी को आंसर करना शुरू करेंगे थ्रू आउट दिस 2023। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे, which is common in most messages, कि यार मुझे कोई व्यक्ति पसंद नहीं है, अब मुझे उसके साथ रहना है, मैं डील कैसे करूं? ठीक है भाई साहब, आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है, आपको उसके साथ रहना पड़ेगा, नो अदर ऑप्शन, आपके पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं। अब डील कैसे करोगे इस सिनेरियो से? चलो ठीक है, इस चीज़ को ब्रेक डाउन करते हैं into different scenarios. Let's take for example, if there is some person at your job, at your work place, you don't like to work with him, you don't like him, her at all, तुमको उसकी शक्ल से ही नफरत होती है, लेकिन तुम्हारी मजबूरी है कि तुमको काम तो करना पड़ेगा। Another example, if you are in a relationship, let's take for example marriage. अब शादी है, वो भी एक तरह का ऐसा है कि रहना पड़ेगा भाई साहब, एडजस्ट करो। ठीक है, ये सुनने को मिलता है हमको, एडजस्ट करना नहीं करना it's your personal choice, वो आपके ऊपर है कि आप अपनी लाइफ को किस तरीके से डील करते हैं या फिर देखना चाहते हैं। आपको मैनेज करना है, एडजस्ट करना है, रहना है या नहीं रहना है, या फिर आप खुराफाती इंसान है कि यार हटाओ यार, ऐसे हो, वो भी आपकी चॉइस है। मैं जिस बारे में बात कर रहा हूँ, it is you know more towards कि आप टाइम निकाल कैसे सकते हो, ठीक है, without taking it to extremes. हटा दो, छोड़ दो, फेंक दो, निकाल दो, ये सब करने की बजाय टाइम निकाल के रह सकते हो, सबसे पहली चीज़। ठीक है, इन मोस्ट केसेस ज़्यादातर लोग गलती ये करते हैं, एज पर माई ऑब्जर्वेशंस, आपका नहीं पता, मैंने जितना ऑब्जर्व किया है, जितने भी इंटरेक्शंस में देखता हूँ मैं, समझ लो कि मुझे कोई चीज़ पसंद नहीं है तो उसको आपको न्यूज़पेपर में लिख के डालने की ज़रूरत नहीं है कि भैया yash को तो ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं है। अब इस चीज़ को आप दुनिया में <laughs> एक न्यूज़ मीडियम की तरह <laughs> बक मत दो कि भाई ये चीज़ तो मुझे खुद पसंद ही नहीं है। समझ लो कि हर एक की इंडिविजुअली कोई ना कोई चीज़ ऐसी होती है जो उसको पसंद नहीं है। मुझे कुछ चीज़ें पसंद नहीं होगी मेरी पर्सनल लाइफ में, मुझे कोई चीज़ें पसंद नहीं होगी मेरी वर्क प्लेस में, मुझे कुछ चीज़ें पसंद नहीं होगी मेरी फैमिली में, रिलेटिव्स में, फ्रेंड्स में, मेरी खुद के अंदर ही मुझे कुछ चीज़ें पसंद नहीं होगी। So in most cases I would prefer not to speak about it. ठीक है, चुप। 2023 से ये रेजोल्यूशन बनाओ, सारी चीज़ इन डेप्थ बात करेंगे, हौले हौले समझो पहले। For 2023 I want you to set your resolution around this issue. Resolution बनाओ कि भाई साहब most problems in your life happen because of your inability to keep your mouth shut. ये बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन है जो मैंने 2022 में किया है। ठीक है, रिपीट करूंगा, most problems in your life happen repeatedly because of your inability to keep your mouth shut. इस चीज़ को शांति से चाय पीते पीते हौले हौले समझना कि आपका मुंह बंद रखना आपको नहीं आता, इसीलिए आपकी प्रॉब्लम्स को आप डेली बेसिस पे इंक्रीज करते हो, सॉल्व नहीं कर रहे हो। ठीक है, आपका रेजोल्यूशन क्या है कि कोई प्रॉब्लम है उसको मुझे रिजॉल्व करना है, या फिर कोई चीज़ है, गोल है, टारगेट है, स्ट्रगलिंग विथ it, ठीक है, बट मैं अचीव करना चाहता हूँ, इसीलिए रेजोल्यूशन बनाते हैं, राइट। रेजोल्यूशन रियलिस्टिक मैनर में मुझे लगता है सिर्फ यही हो सकता है। सब्सटैंशियली कुछ चीज़ें अचीव करना चाहते हो, बी it पैसा, be it you know success, be it कोई गाड़ी, बंगला, मकान वगैरह वगैरह, be it some relationship goals, be it some fitness goals, ये सब चीज़ें भाई साहब तुम फिगर आउट कर लोगे, उसमें कोई बहुत बड़ी महारत हासिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो need of the hour basis पे हम प्रायोरिटी चूज़ करते हैं। इंडिविजुअली हर किसी को देख लो, दुनिया भर की बातें करने दो, लेकिन नीड ऑफ the our, कल को डॉक्टर कह देगा कि भैया वर्कआउट शुरू नहीं करोगे तो सो एंड सो चीज़ होने लगेगी, कल से शुरू करो, बन गया नीड ऑफ the our कि सर्वाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए वर्कआउट करना पड़ेगा। तो भैया ऐसे मामले में तुमको रेजोल्यूशन की ज़रूरत नहीं है, तुम कल से मेंबरशिप लोगे या फिर घर पे ही वर्कआउट शुरू कर दोगे। ठीक है, इसके लिए टेक्निक्स की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए अर्जेंसी की ज़रूरत है कि तुम कर लोगे, बस नीड महसूस होनी चाहिए किसी ना किसी तरीके से। अब हर एक का अलग अलग है, हर एक की अलग अलग सिचुएशन है। कुछ लोग बहुत ही ईजिली हाँ ठीक है भाई कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे, देख लेंगे, या फिर कहेंगे कि चलता है चलता है चलता है चलता है चलता है, तो उनको ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। भैया तुम्हारे लिए वीडियो है ही नहीं है, चुपचाप घूमो फिरो मज़े करो।
लेकिन कुछ लोग हैं जिनको एक्चुअली चाहिए कि यार मैं जो चाह रहा हूँ वो नहीं हो रहा है, थोड़ा बहुत तो चाहिए as per my requirement, as per my wishes, desires, needs कि लाइफ भैया मेरे जैसी होनी चाहिए, in and out, mentally, emotionally, psychologically भी एंड फिजिकली, मटीरियल वाइज भी। उसके लिए ये चीज़ समझनी ज़रूरी है। सबसे पहला, ये चीज़ मुझे रिपीट करने में अच्छी नहीं लग रही है, लेकिन I would still no want to repeat it कि भाई साहब फिर से सुनो, चाहो तो कहीं पे नोट कर लो। Most of the problems in your life happen और maybe tend to happen repeatedly because of your inability to keep your mouth shut. कोई चीज़ डील नहीं कर सकते हो तो मुंह बंद रखो, जब तक आपके पास सोल्यूशन ना हो तब तक मुंह बंद रखना। आपकी 50% टू 60% प्रॉब्लम्स रिजॉल्व ऑटोमेटिकली हो जाएगी ऑन इट्स ओन, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। तुमको मुंह से बोलने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। देख लेना, ट्राई कर लो, फिर मुझे कहना कि भाई साहब ये तुम्हारी बात सही है या गलत है। तुम ओपनली कह सकते हो कि yash तुम्हारा सुझाव या तो अच्छा था मेरे लिए, it worked, या फिर कह सकते हो कि भाई साहब बहुत ही बेकार सा सुझाव है, it didn't work for me, no issues, ठीक है ना भाई साहब, ट्राई करने में बुराई नहीं है। 2023 कर लो ट्राई। दूसरी चीज़, अगर कोई प्रॉब्लम है, जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि उसको आपको न्यूज़ मीडिया में डालने की ज़रूरत नहीं कि भाई साहब मुझे ये चीज़ें हर्ट करती है, मुझे ये चीज़ें प्रॉब्लमेटिक लगती है। You don't know yet यार कि ये सच में जो प्रॉब्लम तुमको, ये जो चीज़ तुमको परेशान कर रही है, क्या ये आपके लिए एक्चुअली फेवरेबल है, बेनिफिशियल है, या फिर देखो कुछ चीज़ आपको पसंद नहीं आती लेकिन इन द लॉन्ग टर्म वो चीज़ें शायद हो सकता है पॉसिबिलिटी कि वो आपके लिए फेवरेबल है, आपको नहीं पता। मैं इन मोस्ट केसेस ये कहना पसंद करता हूँ कि I don't know yet, I don't know yet. चाहे मुझसे कोई पूछ रहा है कि यार तुमको ये चीज़ पसंद है या नहीं, ठीक है, I don't know yet, अभी फिगर आउट करना है, पता नहीं है। रादर देन जल्दबाजी में कंक्लूजन ड्रॉ कर लूँ कि भाई साहब मुझे तो पसंद ही नहीं है ये चीज़, या फिर कोई व्यक्ति है मुझे पसंद ही नहीं है साला, मेक्स नो सेंस। ये तुम्हारी रिप्रेजेंटेशन है खुद की आइडियोलॉजी की, खुद की सोच की रिप्रेजेंटेशन है कि भैया तुम बहुत जल्दी जज करते हो चीज़ों को, तुमको तो पता भी नहीं है, तुमने इतने एक्सपीरियंसेस किए भी नहीं है, इतनी जल्दबाजी क्या है तुमको कंक्लूजन ड्रॉ करने की। थोड़ा ठहर जाओ, थम जाओ, देखो चीज़ों को, फिर कंक्लूजन ड्रॉ करना कि भैया क्या होने वाला है।